हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the mom classes में और हम पढ़ रहे हैं current affairs most important question session है थर्टी के अंदर रखा गया है, जो कि सुर्खियों में है। कुलभूषण जाधव ने अपनी सजा पर पुनर्विचार जो दया, दायरा है वो दायर करने से इनकार कर दिया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बात करेंगे कुलभूषण यादव के बारे में। कुलभूषण ने अपनी सजा पर पुनर्विचार याचिका है वो ये दायर करने से इनकार कर दिया गया है। पाकिस्तान के additional attorney general Ahmad Irfan के अनुसार पाकिस्तान की जेल में जासूसी के आरोप में बंद कुलभूषण जाधव ने अपनी दया याचिका को आगे बढ़ाना नहीं चाहते। पाकिस्तान सरकार ने के अनुसार जाधव को दूसरी बार काउंसलर एक्सेस देने का प्रस्ताव भारत को भेजा और जाधव के पिता और उनकी पत्नी से मिलने की अनुमति दी गई। इसी के साथ बात करें कुलभूषण जाधव के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारतीय नौसेना के सेवानिवृत्त अधिकारी है कुलभूषण जाधव और मार्च 2016 के अंदर पाकिस्तान में इनको पकड़ा गया। सजा की बात करें तो अप्रैल 2017 के अंदर जासूसी और आतंकवाद के आरोप में इन्हें मृत्युदंड दिया गया पाकिस्तान सरकार के द्वारा। तो पूछा जाए कि भारतीय नौसेना के अधिकारी है कौन? कुलभूषण जाधव और कब पकड़ा गया इनको? तो मार्च 2016 के अंदर। और सजा की बात करें तो अप्रैल 2017 के अंदर इनको जासूसी और आतंकवाद के आरोप में मृत्युदंड दिया गया पाकिस्तान सरकार के द्वारा। इसी के बाद भारत का रुख करें तो मई 2017 में भारत ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जिसे आईसीजे कहा जाता है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ़ जस्टिस के अनुसार जुलाई 2019 में आईसीजे का भारत के पक्ष में फैसला, जाधव की सजा की समीक्षा की। पाकिस्तान व अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन का आरोप है किस पर? पाकिस्तान पर। और भारत का पक्ष में वकील है कौन? हरीश साल्वे। काफ़ी इंपॉर्टेंट कुलभूषण जाधव की तरफ़ से कौन है वकील? तो वो हरीश साल्वे है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी। अब बात करें इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ़ जस्टिस, जिसे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहा जाता है, इसकी स्थापना पूछी जाए तो 1945 में की गई और ये प्रभावी रूप से कार्य करने कब लगा? तो अप्रैल 1946 में अपना कार्य करने लगा। मुख्यालय पूछा जाए तो हेग नीदरलैंड के अंदर इसका मुख्यालय है। सदस्य देशों की बात करें तो 193 यानी एक सौ तिरानवे देश वर्तमान में आईसीजे से जुड़े हुए हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट 1945 के अंदर इसकी स्थापना की गई, 1946 के अंदर कार्य करना शुरू किया। मुख्यालय हेग नीदरलैंड के अंदर है और सदस्य देशों की संख्या एक सौ तिरानवे है। कैसा लगा आज को सेशन? और इसी के साथ मैं अपने बेटा शब्द को सार्थक बना सका या नहीं पता नहीं, पर कोई बिना स्वार्थ के अपने पिता शब्द को सार्थक बनाए जा रहा था, वो थे पापा। अब हमारे विषय में बात करें तो मैं अपने जो बेटा शब्द है उसको सार्थक बना सका या नहीं पता नहीं, पर कोई अपना बिना स्वार्थ के पिता शब्द को सार्थक बनाए जा रहे थे, वो थे पापा। कैसा लगा सेशन कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे। और काफ़ी इंपॉर्टेंट कुलभूषण जाधव जो कि भारतीय नौसेना के सेवानिवृत्त अधिकारी है, पाकिस्तान में मार्च 2016 में इनको पकड़ा गया जासूसी के आरोप में और सजा अप्रैल 2017 में इनको फांसी की सजा सुनाई गई।
और इन्होंने अपनी जो दया याचिका है वो ये दायर करने से इनकार कर दिया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें मेरा ये प्रयास आपको कैसा लग रहा है। Thank you, have a nice day, wish you all the best, take care.